जय माता दी। बड़ों को मेरा चरण स्पर्श और छोटों को मेरा प्यार। मैं एस्ट्रोलॉजर प्रियंका भारद्वाज स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। जब हम रात में सो जाते हैं तो अक्सर देखा गया है कि हमें अलग अलग तरह के सपने आते हैं। कुछ लोगों को अपने सपने तो याद भी नहीं रहते हैं। कुछ लोगों को अपने सपने इतने अच्छी तरह याद होते हैं कि अगर आप अगर आप उनसे दस दिन बाद भी पूछेंगे वो तब भी बता देंगे कि हाँ मैंने उस दिन सपने में ये देखा था। कुछ लोगों को सपने अच्छे आते हैं तो कुछ लोगों को बहुत बुरे और डरावने सपने भी आते हैं। लेकिन आज मैं आपको स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर सपने का एक मतलब होता है। ये मैं वैसे भी आपको हमेशा बताती हूँ, मैं शॉर्ट्स वीडियो बनाती हूँ, उसमें आपको हर सपने का मतलब बता बताती हूँ कि अगर आपने सपने में ऐसा देखा है तो उसका क्या मतलब है। क्योंकि हर सपना कुछ ना कुछ शुभ या अशुभ संकेत देता है। आज मैं आपको बताऊँगी कि सपने में अगर आप खुद को भोजन करते हुए देखते हैं या भोजन बनाते हुए देखते हैं तो उसका अर्थ क्या है। सबसे पहले अगर आप खुद को सपने में भोजन करते हुए देखते हैं तो ये बहुत ही शुभ सपना माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सपने में खुद को खाना बनाते देखना, यानी कि भविष्य में आपको किसी शुभ समाचार का संकेत मिलने वाला है। सपने में अगर आप खुद को किसी पार्टी में या किसी फंक्शन में खाना खाते हुए देखते हैं तो भविष्य में आपको जल्द ही धन लाभ होने वाला है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार या फिर मैं कहूँ कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में अगर आप देखते हैं कि आपके घर में कोई मेहमान आया, सिर्फ एक मेहमान, और वो आप उसके साथ बैठकर खाना खा रहे हैं, आप मेहमान को खाना खाते हुए नहीं देख रहे हैं, आप खुद को खाना खाते हुए अगर देख रहे हैं तो ये सपना भविष्य में बताता है कि आप बीमार पड़ने वाले हैं। इस सपने का संकेत होता है कि आपको आने वाले समय में कोई बीमारी हो सकती है। सपने में अगर आप खुद को भूखा देखते हैं, आप खाना ढूंढ रहे हैं लेकिन आपको खाना खाने को नहीं मिल रहा है, तो इस सपने का अर्थ बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। इसका मतलब ये है कि आप अपनी ज़िंदगी में करंट समय में, अभी जो समय आपका चल रहा है, इसमें आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कोई भी रास्ता नहीं मिल रहा। तो इस सपने का अर्थ यह है कि आपको धैर्यपूर्वक आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है और घबराना भी नहीं है। सपने में अगर आप अपने आप को रोटी खाते हुए देखते हैं, सिर्फ रोटी, इसका मतलब ये है कि आपकी कोई बहुत पुरानी इच्छा जो पूरी नहीं हो रही थी, वो जल्द ही पूरी होने वाली है। वहीं पर अगर आप सपने में खुद को चावल खाते हुए देखते हैं तो आप समझिए कि जल्द ही आपको कोई बहुत ही शुभ समाचार मिलने वाला है। आपको जल्द ही फाइनेंशियल गेन्स होने वाले हैं। ये बहुत ही शुभ सपना माना जाता है। मैं ऐसी ही छोटी छोटी जानकारी आप तक लेकर आती हूँ। स्वप्न शास्त्र के अनुसार और अपने एक्सपीरियंस को जोड़कर मैं आप तक ये सारी जानकारी पहुंचाती हूँ। अब आपको एक छोटा सा काम करना है और वो ये कि आपको बताना है कि स्वप्न शास्त्र के अनुसार जो मैंने आपको सपने बताए हैं कौन कौन लोग हैं जो रिलेट करते हैं कि उन्होंने सपने में ऐसा देखा था और उसके कुछ दिन बाद ही ऐसा हुआ था। इसके साथ ही मैं आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करूँगी कि जो लोग भी मेरे द्वारा बताए हुए उपाय कर रहे हैं, आप एक एक मिनट का छोटा सा वीडियो बनाकर ज़रूर बताइए, फीडबैक दीजिए कि आपको उन उपायों को कर कर कितना लाभ हुआ है। क्योंकि जो लोग भी फीडबैक दे रहे हैं, मेरी पूरी कोशिश है जब भी मैं लाइव आऊँ, आपके जो भी सवाल हैं लाइव में आकर मैं आपकी लाइव फ्री कुंडली एनालिसिस ज़रूर करूँगी। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, बने रहिए हमारे चैनल के साथ, लेकर आऊँगी ऐसी ही ख़ास अद्भुत जानकारियाँ आप सभी के लिए। जय माता दी।